नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
ओलचिकी लिपि के जनक के गांव पहुंचे Cm Hemant. मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन शुक्रवार को ओलचिकी लिपि के जनक पंडित रघुनाथ मुर्मू को उनकी एक सौ उन्नीसवीं जयंती पर श्रद्धा सुमन अर्पित करके उनके गांव दांडबोस पहुंचे। यह गांव उड़ीसा के मयूरभंज जिले के रायगंजपुर के पास है। मुख्यमंत्री ने वहां उनकी समाधि पीठ और प्रतिमा पर माल्यार्पण किया। इस दौरान सीएम ने स्थानीय लोगों से संवाद भी किया। कहा कि संताली भाषा और साहित्य के विकास में पंडित रघुनाथ मुर्मू के योगदान को कभी भूल नहीं सकते। बता दें कि पंडित रघुनाथ मुर्मू ओलचिकी लिपि के रचयिता थे। उन्होंने कई संताली साहित्य, नाटक व कविताएं लिखी हैं। उन्होंने ओल चेमेड़ नाम से ओलचिकी लिपि के लिए प्राथमिक पाठ्यक्रम तैयार किया था। इसके अलावा होर सेरेंग, सिद्धू कान्हू और बिंदु चंदन समेत कई नाटकों की भी रचना की है। Jharkhand में अगले पाँच दिनों के दौरान गर्मी सताएगी। इस दौरान मौसम साफ और शुष्क रहेगा। गर्म लहर चलने की भी संभावना व्यक्त की गई है। मौसम विभाग ने इस दौरान अधिकतम तापमान में चार से पाँच डिग्री वृद्धि होने का अनुमान लगाया है। वहीं पिछले 24 घंटों के दौरान राजधानी का अधिकतम तापमान तैंतीस पॉइंट दो डिग्री सेल्सियस रहा, जबकि गोड्डा का अधिकतम सबसे ज़्यादा सैंतीस पॉइंट दो डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया। बता दें 10 मई के बाद मौसम में बदलाव आ सकता है। बदलाव होने के कारण बंगाल की खाड़ी के दक्षिणी हिस्से में बन रहा साइक्लोनिक सर्कुलेशन है। अनुमान लगाया जा रहा है कि यह साइक्लोनिक सर्कुलेशन चक्रवाती तूफान का रूप लेकर उत्तर पश्चिमी दिशा में आगे बढ़ रहा है, लेकिन कुछ दूर जाने के बाद दिशा परिवर्तन होने की संभावना है, जिससे यह म्यांमार और बांग्लादेश की ओर जा सकता है। यदि ऐसा हुआ तो Jharkhand पर इसका आंशिक असर पड़ेगा। इससे दक्षिणी हिस्सों में बादल छा सकते हैं। 10 मई के बाद गर्मी से कुछ राहत मिल सकती है। फिलहाल मौसम विभाग इस प्रक्रिया पर गहरी निगरानी कर रहा है। मानव तस्करों के चंगुल से छुड़ाए गए Jharkhand के 11 बच्चे। चाइल्ड वेलफेयर कमेटी और पुलिस की टीम ने संयुक्त रूप से कार्रवाई करते हुए 11 बच्चों को मानव तस्करों के चंगुल से मुक्त कराया है। बता दें, Jharkhand सरकार की तरफ से मानव तस्करी और बाल तस्करी को रोकने के लिए लगातार अभियान चलाए जा रहे हैं, जिसके तहत बच्चों को रेस्क्यू कर उन्हें अपने घर भेजने का काम किया जाता है। इसी के मद्देनजर राजधानी Ranchi में भी चाइल्ड वेलफेयर कमेटी और पुलिस की टीम की तरफ से शुक्रवार को गुप्त सूचना के आधार पर ग्यारह बच्चों को मानव तस्करों से मुक्त कराया गया। बाल कल्याण विभाग और श्रम विभाग के अधिकारियों ने जानकारी देते हुए बताया है कि सभी बच्चों को ठेकेदारों द्वारा बहला फुसलाकर काम दिलाने के लिए बेंगलुरु ले गया गया था। सभी बच्चे पैसे और नौकरी के लालच में बेंगलुरु पहुंच भी गए थे, लेकिन तभी चाइल्ड वेलफेयर कमेटी और पुलिस की टीम को जानकारी मिली कि पाकुड़ और संथाल क्षेत्र के बच्चों को बाल श्रम के लिए मानव तस्करों द्वारा बेंगलुरु ले गया गया है।
Ranchi में सांसद संस्कृति महोत्सव का आगाज। स्थानीय कलाकारों की प्रतिभा को निखारने के उद्देश्य से शुक्रवार को राजधानी में सांसद संस्कृति महोत्सव का आगाज हुआ है। त्रिदिवसीय इस महोत्सव का उद्घाटन पूर्व मुख्यमंत्री रघुवर दास ने किया। इस मौके पर उन्होंने कहा है कि पीएम मोदी के पांच मंत्रों में से एक मंत्र को साकार करने की यह कोशिश Ranchi सांसद संजय सेठ के द्वारा की गई। इस मौके पर Ranchi विधायक सीपी सिंह, विधायक नवीन जायसवाल, विधायक समरीलाल, पद्मश्री मधु मंसूरी, पद्मश्री मुकुंद नायक आदि उपस्थित थे। बता दें, Ranchi सांसद संजय सेठ के द्वारा आयोजित सांसद संस्कृति महोत्सव में छब्बीस सौ अठासी युवा कलाकार सात मई तक अपने कला का प्रदर्शन करेंगे। इस मौके पर पूर्व मुख्यमंत्री रघुवर दास ने सांसद संस्कृति महोत्सव की सराहना करते हुए कहा कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने पिछले दिनों पांच मंत्र दिए थे, जिसमें से एक अपनी विरासत पर गर्व हमें करनी है। इसी के तहत Ranchi सांसद के द्वारा यह अनोखा पहल किया गया है। बासुकीनाथ मंदिर में भक्तों की भीड़ उमड़ी। बुद्ध पूर्णिमा के पावन अवसर पर शुक्रवार को dumka में बाबा फौजदारीनाथ दरबार में श्रद्धालुओं की भीड़ लगी रही। सुबह से ही जलार्पण का जो सिलसिला शुरू हुआ वह शाम तक चलता रहा। इस पूर्णिमा को बैसाखी पूर्णिमा, पीपल पूर्णिमा या बुद्ध पूर्णिमा भी कहा जाता है। मंदिर प्रबंधन के अनुसार पचासी हजार शिव भक्तों ने भोलेनाथ पर जलार्पण किया। भक्तों ने बाबा फौजदारी नाथ की पूजा कर सुख समृद्धि की कामना की है। इस मौके पर मंदिर प्रांगण में शंख, ध्वनि, घंटा आदि की आवाज़ से मंदिर परिसर गुंजमान रहा। वैदिक मंत्रोच्चारण के साथ पंडितों द्वारा षोडशोपचार विधि से पूजा अर्चना की गई। कतारबद्ध भक्तों ने स्पर्श पूजा कर भगवान भोलेनाथ से सुख समृद्धि की कामना की। बता दें, सुबह तीन बजे से मंदिर प्रांगण में भक्तों का तांता लगा रहा। जेल जाते ही भावुक दिखे आईएएस छवि रंजन। ईडी के विशेष न्यायाधीश दिनेश राय की कोर्ट ने दस्तावेज में जालसाजी कर जमीन की खरीद बिक्री करने के मामले में 2011 बैच के आईएएस अधिकारी छवि रंजन को एक दिन की न्यायिक हिरासत में जेल भेज दिया। इस दौरान छवि रंजन काफी भावुक दिखे। इससे पहले ईडी ऑफिस से कोर्ट के लिए निकलते वक्त भी चश्मा हटाकर बराबर अपनी आंखें पोंछते दिखे थे। वहीं राज्य सरकार कभी भी छवि रंजन के निलंबन का आदेश जारी कर सकती है। इसके लिए प्रक्रिया शुरू कर दी गई है। कोर्ट ले जाने से पहले ईडी ऑफिस में Ranchi सदर अस्पताल के डॉक्टर ने उनके स्वास्थ्य की देखरेख की। इस दौरान ब्लड प्रेशर, शुगर समेत अन्य जांच की गई। जांच में सभी नॉर्मल पाया गया। वहीं कोविड नाइन्टीन जांच भी निगेटिव आई है। बता दें, शुक्रवार की दोपहर करीब तीन बजे छवि रंजन को ईडी ने पीएमएलए कोर्ट में पेश किया। इस दौरान ईडी ने कोर्ट से विभिन्न बिंदुओं पर पूछताछ के लिए दस दिनों का रिमांड मांगा। इस पर कोर्ट ने शनिवार को सुनवाई की तिथि निर्धारित की है। इसके बाद छवि रंजन को होटवार स्थित बिरसा मुंडा केंद्रीय कारा भेज दिया गया।
आईएएस छवि रंजन की गिरफ्तारी के बहाने Hemant पर बरसे बाबूलाल मरांडी। भाजपा विधायक दल के नेता बाबूलाल मरांडी शुक्रवार दोपहर कुड्डू पहुंचे। बरियातू से सड़क मार्ग के द्वारा Ranchi लौटने के क्रम में कुड्डू में रुके। भाजपा नेताओं तथा कार्यकर्ताओं के साथ बैठक करते हुए संगठन की मजबूती एवं राज्य सरकार की नाकामियों को आमजनों तक पहुंचाने का निर्देश दिया। बता दें, बाबूलाल मरांडी ने राज्य सरकार पर जमकर हमला बोला है। श्री मरांडी ने कहा है कि Jharkhand का दुर्भाग्य है, जहां आईएएस अधिकारी से लेकर अंचल कार्यालय के कर्मियों तक को राज्य सरकार ने वसूली के काम पर लगा रखा है। श्री मरांडी ने कहा है कि राज्य में विकास का कोई काम नहीं हो रहा है, राज्य में सभी तरह के काम बंद हैं। जंगलों में मिलने वाले फलों से डायबिटीज व लकवा जैसे रोग हो जाते हैं ठीक। बोकारो जिले के गोमियो प्रखंड में कई जंगल हैं। इन जंगलों में कई तरह के जंगली फल मिलते हैं। इन जंगली फलों के सेवन से कई तरह के रोग ठीक हो जाते हैं। बता दें, लुगू, झुमरा, जिनगा व आसपास के जंगलों में प्रचुर मात्रा में जंगली फल पाए जाते हैं। ऐसे फलों की खरीदारी के लिए आपको गोमिया बिशुनगढ़ पथ के किनारे सदारो आना होगा। सदारो में सड़क किनारे कई जगह गांव के लोग इन जंगली फलों की बिक्री करते मिल जाएंगे। इन दिनों जो फल बिक रहे हैं उनमें केद, मकर, केंद, भेलवा, इमली, प्यार आदि शामिल हैं। जंगलों में पाए जाने वाले ये फल स्वास्थ्य के लिए बेहद गुणकारी हैं। प्यार की कीमत यहाँ दो सौ रुपये प्रति किलो है, जबकि शहर में अगर आप इसे खरीदेंगे तो आपको यह चार सौ रुपये प्रति किलो मिलेंगे। Jharkhand विधानसभा के नेता प्रतिपक्ष को लेकर गरमाई राजनीति। Jharkhand में नेता प्रतिपक्ष के मुद्दे पर सियासी घमासान जारी है। बीजेपी पूर्व मुख्यमंत्री और राजधनवार सीट से पिछले विधानसभा चुनाव जीतकर आए बाबूलाल मरांडी को नेता प्रतिपक्ष बनाने की जीत पर अड़ी हुई है। बीजेपी नेताओं का साफ मानना है कि सरकार के इशारे पर स्पीकर इस मसले को साढ़े तीन साल से उलझा कर रखे हुए हैं। ऐसे में न्यायालय के फैसले के अनुरूप पार्टी आगे कदम उठाएगी। पलामू में शिव मंदिर के पास प्रकट हुए चांदी के बजरंगबली। उड़ीसा के पलामू जिले के विश्रामपुर ब्लॉक में नगर परिषद विश्रामपुर क्षेत्र के गढ़वा स्टेशन रोड में प्राचीन शिव मंदिर के पास स्थित पीपल पेड़ के नीचे से 870 ग्राम चांदी के हनुमान जी की मूर्ति मिली है। इसके बाद से क्षेत्र में कौतूहल का विषय बन गया है। लोग मूर्ति को देखने हेतु काफी संख्या में पीपल पेड़ के पास जमा हो गए। खेती के नए तौर तरीके सीखेंगी Jharkhand की आदिवासी महिलाएं। Jharkhand की आदिवासी महिलाएं कृषि के आधुनिक तौर तरीके सीखकर आर्थिक रूप से मजबूत हो सकेंगी। महिलाओं को कृषि के नए तौर तरीके सिखाने के लिए राष्ट्रीय कौशल विकास निगम और पनौर्ड रिकॉर्ड इंडिया फाउंडेशन साथ मिलकर Jharkhand के गुमला जिले में बहु कौशल केंद्र तैयार करेंगे। पीआरआईएफ तेजी से बढ़ रही बहुराष्ट्रीय शराब कंपनी की कॉरपोरेट सोशल जिम्मेदारी शाखा है। बता दें, इस केंद्र में स्थानीय आदिवासी महिलाओं को बुआई के पहले से लेकर कटाई के बाद तक कृषि से जुड़ी नवीनतम तकनीकों और रुझानों के बारे में समझाया जाएगा।
इस पहल के माध्यम से महिलाओं को पशुपालन, मत्स्य पालन, बुनियादी पशु देखभाल, मशरूम की खेती, बाजरा दालों की खेती, कृषि उपज भंडारण, cold storage, logistics, supply chain, farm मशीनीकरण, मधुमक्खी पालन, बागवानी और औषधीय पौधों की खेती आदि के बारे में प्रशिक्षण दिया जाएगा। वरमाला से पहले दुल्हन प्रेमी संग फरार। Jharkhand के dumka जिले से बड़ा ही अजब गजब मामला सामने आया है। बता दें, यहाँ रामगढ़ प्रखंड के भतुडीहा बी पंचायत के सारमी गांव में वरमाला से ठीक पूर्व दुल्हन अपनी प्रेमी संग फरार हो गई। इधर दूल्हे ने भी गांव की ही दूसरी लड़की से शादी रचा ली। जानकारी के अनुसार देवघर जिले के पालोजोरी थाने के सिरसा गांव के स्वर्गीय द्वारिका प्रसाद राय के पुत्र पवन राय का विवाह सारमी गांव की एक युवती से तय हुआ था। तीन मई को शादी की तिथि निर्धारित थी। इस दिन निर्धारित समय पर सिरसा गांव से पवन राय बारात लेकर सारमी गांव पहुंचा था। मुख्य सचिव ग्यारह को करेंगे जिलों से जुड़े विषयों की समीक्षा। विभागवार जिलों से संबंधित विषयों पर मुख्य सचिव सुखदेव सिंह ग्यारह मई को समीक्षा करेंगे। सभी उपायुक्तों के साथ वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से यह बैठक होगी। मुख्य सचिव कार्यालय की ओर से सभी विभाग के प्रमुखों को इस संबंध में पत्र लिखा गया है। पत्र में विभागीय अपर मुख्य सचिव, प्रधान सचिव, सचिवों को समीक्षा बैठक की जानकारी देते हुए उनके विभाग से संबंधित यदि कोई महत्वपूर्ण बिंदु हो जिसकी समीक्षा उपायुक्तों के साथ की जानी हो तो संबंधित प्रतिवेदन मंत्रिमंडल सचिवालय एवं निगरानी विभाग आठ मई तक उपलब्ध करा दे, ताकि समेकित कार्यावली सभी उपायुक्तों को ससमय उपलब्ध कराया जा सके। स्वच्छता सर्वेक्षण में फिर फिसल सकती है Ranchi. Ranchi नगर निगम के अधूरे काम की वजह से एक बार फिर स्वच्छता सर्वेक्षण में Ranchi फिसल सकती है। वर्ष 2023 के लिए अगले तीन महीनों में स्वच्छता सर्वेक्षण किए जाएंगे। Ranchi नगर निगम इसकी तैयारी में जुट गया है, लेकिन निगम इस बार भी अपने कार्यों में खरा नहीं उतर पाया है। Ranchi नगर निगम का सबसे अच्छा प्रदर्शन 2019 में था, जिसमें उसे तीसरा स्थान मिला था, लेकिन उसके बाद रैंकिंग गिरकर अड़तीस और फिर चौंतीस पर पहुंच गई थी। आए दिन शहर के गली मोहल्लों में कूड़े के ढेर दिख जाते हैं। डोर टू डोर कूड़ा उठाने के लिए महज तीन सौ गाड़ियां हैं। लोगों का कहना है कि निगम की गाड़ी हर तीसरे दिन कूड़ा उठाने के लिए आती है। हालात यह है कि राजधानी के झीरी झिपिंग यार्ड में पिछले 20 सालों में लगभग 40 एकड़ में 600 टन से भी ज़्यादा कचरा जमा हो गया है। जमशेदपुर के 114 स्कूलों को विभाग की चेतावनी। पूर्वी सिंहभूम जिले के नब्बे हजार बच्चों का डाटा अब तक ई विद्यावाहिनी में अपलोड नहीं किया गया है। इसे लेकर शिक्षा विभाग की ओर से 9 मई तक हर हाल में डाटा अपलोड करने का निर्देश स्कूलों को दिया गया है। साथ ही कहा गया है कि अगर मान्यता प्राप्त निजी स्कूल या फिर गैर मान्यता प्राप्त निजी स्कूल अपने बच्चों के डाटा नहीं अपलोड करते हैं तो इस प्रकार के प्राइवेट स्कूलों पर कार्रवाई होगी।
बता दें 9 मई तक डाटा अपलोड नहीं करने पर मान्यता प्राप्त निजी स्कूलों की मान्यता रद्द करने, जबकि गैर मान्यता प्राप्त निजी स्कूलों द्वारा इस कार्य को नहीं करने पर उनके यू डैश कोड को रद्द करने की जानकारी दी गई। इसके लिए जिले में चार अलग अलग केंद्र बनाए गए हैं। धन्यवाद।